Hello everyone, welcome to Ssc Scholars. So guys, AIRFORCE XY group के लिए हम प्रैक्टिस सेट्स कर रहे थे और आज हम करने वाले हैं इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट नंबर 58। सो कोशिश कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने की एंड कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपका स्कोर कितना रहा। अगर आपको ये सेशन थोड़ा भी हेल्पफुल लगता है तो लाइक के साथ साथ एक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। स्टार्ट करते हैं। डायरेक्शन 1 टू 6 है अनसीन पैसेज। सो पहले हम क्वेश्चंस रीड करेंगे, उसके बाद पैसेज। अब जैसा कि आप देख रहे हैं आज के पैसेज में सिर्फ और सिर्फ एक पैराग्राफ दिया गया है, यानी आज का पैसेज थोड़ा सा लेंदी, थोड़ा सा ट्रिकी होने वाला है। सो पूरे कंसंट्रेशन के साथ फोकस करेंगे पैसेज पर, क्वेश्चंस पर। Number 1 is according to the passage what is not the key concern of the businesses these days. Key concern का मतलब है चिंता का विषय। सो, आप कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो वहां पर बिजनेसमैन के लिए प्रॉफिट आता है, बट प्रॉफिट के साथ साथ काफ़ी सारी चिंताएं भी बिजनेसमैन को रहती हैं। ठीक है, उसके एम्प्लॉयज़ जो उसके अंडर काम कर रहे हैं वो उससे खुश है या नहीं, जो वो सैलरी उन्हें दे रहा है उससे वो सेटिस्फाइड है या नहीं, तो ये सभी क्या है, की कंसर्न। आपको बताना है पैसेज के अकॉर्डिंग कौन सा ऐसा पॉइंट है जो की कंसर्न नहीं है। Clear? The number 2 is what does employers do to its employees nowadays to keep top talent on board. यानी इन दिनों एम्प्लॉयर्स जो बिजनेसमैन है वो अपने एम्प्लॉयज़ के लिए क्या कर रहे हैं ताकि उनके एम्प्लॉयज़ खुश रहें, मोटिवेटेड रहें, उनसे सेटिस्फाइड रहें। सो वो आपको बताना है एम्प्लॉयर्स क्या कर रहे हैं, यानी बिजनेसमैन क्या कर रहे हैं उनके लिए। The number 3 is which of the following reason is not being mentioned in the passage in regard to people leaving their job. यानी पैसेज के अंदर कौन सा ऐसा रीजन है जो मेंशन नहीं किया गया लोगों की नौकरी छोड़ने का। ठीक है, आप कोई बिजनेस कर रहे हैं, आपके अंडर एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं, तो एम्प्लॉयज अपनी जॉब छोड़ते हैं। ठीक है, एक बंदा है वो कहीं जॉब कर रहा है तो वो जॉब छोड़ता है, काफ़ी सारे रीजंस हो सकते हैं। सो आपको बताना है कि कौन सा ऐसा रीजन है जॉब छोड़ने का जिसको पैसेज के अंदर मेंशन नहीं किया गया। The number 4 is what does feel good factor mean with respect to employees. यानी एम्प्लॉयज के अकॉर्डिंग फील गुड फैक्टर क्या है, यानी वो कब खुश होंगे एम्प्लॉयज, एम्प्लॉयज के अकॉर्डिंग बताना है। ठीक है, यानी एम्प्लॉयज क्या चाहते हैं कि उनके लिए क्या-क्या चीजें हों। The number 5 is according to a recent survey by Fortune magazine 30% people leave their job for. यानी अभी हाल ही में एक सर्वे हुआ है फॉर्चून मैगजीन के द्वारा, उसमें बताया गया है कि 30% लोग अपनी जॉब छोड़ते हैं, क्यों, वो रीजन बताना है। सो पैसेज के अंदर मिलेगा आपको ये। The number 6 is what can be the suitable title for the passage. Passage के लिए सुटेबल टाइटल बताना है। सो देखिए, टाइटल आप सिर्फ तब बता सकते हैं जब आपको पैसेज की पूरी नॉलेज हो, आपको पता हो कि पैसेज के अंदर क्या-क्या बातें बताई गई हैं, यानी आपको पैसेज का ओवरव्यू होना चाहिए, थोड़ा बहुत आप उसको पढ़ेंगे ज़रूर, तभी आपको उसके बारे में पता चलेगा। सो ये रहा आपका पैसेज। अब इसको थोड़ा सा पढ़ेंगे, हमारे पास इतना टाइम नहीं है, सो मैं आपको इसका एक बेसिक सा ओवरव्यू दे देता हूँ। पैसेज के अंदर क्या है, बिजनेस से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ फैक्ट्स दिए गए हैं। सबसे पहले बताया है कि आजकल के जो बिजनेस हैं इनमें बिजनेसमैन को काफ़ी सारी चिंताएँ रहती हैं, ठीक है। एक एम्प्लॉय को खुश रखना है, उसको सेटिस्फाइड रखना है, मोटिवेटेड रखना है, क्योंकि अगर वो आपसे खुश रहेगा तभी वो आपके लिए अच्छा काम करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। और अगर वो सेटिस्फाइड नहीं है तो पूरा वर्ल्ड जो है एक ओपन मार्केट है, वो आपकी जॉब छोड़ेगा कहीं और जॉब कर लेगा, क्योंकि जिसके बंदे के पास टैलेंट है वो कहीं भी जॉब ले सकता है, उसको प्रॉब्लम नहीं होगी। But as a employer, as a businessman आपका बिजनेस अफेक्ट होगा कहीं ना कहीं ज़रूर। सो, सबसे पहले ये बात हुई है। इसके बाद पैसेज में बताया गया है कि जो आपके एम्प्लॉयज़ हैं, जो आपके वर्कर्स हैं, वो जॉब अगर छोड़ते हैं तो उसके क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं। काफ़ी सारे लोग जॉब इसलिए छोड़ते हैं उनको दूसरी जगह अच्छी सैलरी मिल रही है, या फिर रीज़न हो सकता है कि वो अपनी जो जॉब है जहाँ पर वो फिलहाल में है, करंट जॉब जो है उससे सेटिस्फाइड नहीं है, ठीक है। और भी काफ़ी सारे रीजंस हो सकते हैं, वो यहाँ पर डिस्कस किए गए हैं। इसके बाद में बताया गया है कि एक एम्प्लॉयर, एक बिजनेसमैन क्या कर सकता है ताकि वो अपने एम्प्लॉयज़ को अपने से कनेक्ट रख पाए, सेटिस्फाइड कर पाए, हैप्पी रख पाए। क्लियर, यानी अपने एम्प्लॉयज़ के साथ में एक बॉन्ड बना पाए, कनेक्शन बना पाए। सो यहाँ पर बेसिकली ये आपका पूरा एक ओवरव्यू था। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। सो पहले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया था कि आजकल का जो बिजनेस है उसके अंदर क्या की कंसर्न नहीं है, कौन सा ऐसा पॉइंट है जो की कंसर्न नहीं है। सो पैसेज की फर्स्ट लाइन पर आइए, keeping employees happy, motivated and on the payroll is one of the key concerns of businesses these days. यानी कि जो आपके एम्प्लॉयज हैं उनको हैप्पी रखना, मोटिवेटेड रखना और पेरोल पर रखना, ये की कंसर्न है, यानी चिंता के विषय है। सो, इनके अलावा अगर कोई पॉइंट वहां पर आपको मिला है तो वो की कंसर्न नहीं है। सो, आइए अपने क्वेश्चन पर, यहां पर देखिए ऑप्शन नंबर ए है हैप्पीनेस ऑफ एम्प्लॉयज, तो ये आपका की कंसर्न है, मोटिवेट करना भी की कंसर्न है और पेरोल पे रखना भी की कंसर्न है। सो ए नहीं हो सकता, बी नहीं हो सकता, सी नहीं हो सकता, बचा आपके पास ऑप्शन नंबर डी, ये आपका करेक्ट होगा। ठीक है, क्रिटिसाइजिंग द एम्प्लॉयज परफॉर्मेंस, ये आजकल के बिजनेस के लिए की कंसर्न नहीं है। Then number two में आपसे पूछा गया था कि एम्प्लॉयर्स क्या कर रहे हैं ताकि उनके एम्प्लॉयज उनके साथ बने रहें, ठीक है, उनके साथ जो है ठीक से काम करें, हैप्पी रहें, सेटिस्फाइड रहें। सो यहाँ पर आपका आना होगा पैसेज की नाइन्थ लाइन में। यहाँ पर लिखा है employers must come up with irresistible incentives to keep top talent on board, यानी कि उन्हें क्या करना चाहिए, उन्हें इररेसिस्टिबल इंसेंटिव्स के साथ में आना चाहिए। सो यहाँ पर आप ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा, इररेसिस्टिबल इंसेंटिव्स। इररेसिस्टिबल का मतलब है कि जो चीज़ कांस्टेंट नहीं है, चेंजेबल। आपके अंडर कोई एम्प्लॉय काम कर रहा है तो आप उसको सैलरी देते हैं, अब वो सैलरी कांस्टेंट है, फिक्स्ड है, ठीक है, बंधुआ मजदूरी है वो उसकी, तो वो उसको मिलनी ही मिलनी है। आपको क्या करना है, उस सैलरी के अलावा कुछ अदर से इंसेंटिव्स, कुछ एक्स्ट्रा इंसेंटिव्स आप अपने एम्प्लॉयज़ को दीजिए, ठीक है, ताकि आपके एम्प्लॉयज़ खुश रहें, आपसे सेटिस्फाइड रहें, तो उसको बोलेंगे इररेसिस्टिबल इंसेंटिव्स।
Then question number three में पूछा है कि पीपल्स अपनी जॉब छोड़ रहे हैं, जो आपके एम्प्लॉयज़ हैं, वर्कर्स हैं, वो नौकरियाँ छोड़ रहे हैं, तो कौन सा ऐसा रीज़न है नौकरी छोड़ने का जिसको पैसेज में मेंशन नहीं किया गया। सो पैसेज के अंदर आएँगे, पैसेज के अंदर देखेंगे, यहाँ पर आप अगर देखें सो यहाँ पर लिखा हुआ है thirty percent people leave for better compensation and benefits, यानी बेनिफिट्स के लिए पब्लिक छोड़ सकती है। इसके बाद में twenty seven percent for better career opportunities, career opportunities के लिए पीपल अपनी नौकरी छोड़ सकता है। Twenty seven percent for new experience, नए अनुभव के लिए, न्यू एक्सपीरियंस के लिए जॉब छोड़ी जा सकती है। Twenty one percent are dissatisfied with opportunities at current job, यानी जो उनको करंट में जॉब मिली हुई है, जिस हाल ही में फ़िलहाल में वो जिस जॉब पर हैं वहाँ पर उनको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रही, वो वहाँ पर सेटिस्फाइड नहीं है, इसलिए जॉब छोड़ सकते हैं। Sixteen percent desire to change career और इंडस्ट्री, सिक्सटीन परसेंट ऐसे हैं जो अपने करियर को बदलना चाहते हैं, अपनी इंडस्ट्री बदलना चाहते हैं। सो यहाँ पर आपने देखे काफ़ी सारे रीजंस हो सकते हैं। अपने बेनिफिट के लिए एक पर्सन जॉब छोड़ सकता है, अपने बेटर करियर अपॉर्चुनिटी के लिए छोड़ सकता है, अपने नए एक्सपीरियंस के लिए, या फिर वो करंट जॉब से सेटिस्फाइड नहीं है, या फिर वो अपने करियर को चेंज करना चाहता है, इंडस्ट्री को चेंज करना चाहता है। सो यहाँ पर आपसे पूछा था कौन सा ऐसा रीज़न है जिसको मेंशन नहीं किया गया। सो यहाँ पर है फैमिली कंस्टेंट, ठीक है। आपसे काफ़ी सारे रीज़न डिस्कस किए गए, आपको बताया गया कि एक इंसान अपनी जॉब क्यों छोड़ता है, लेकिन ये नहीं बताया गया कि वो फैमिली से रिलेटेड कोई रीज़न हो सकता है उसकी जॉब छोड़ने का। क्लियर? सो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, family constraint specially after getting married. Clear? Option number B अगर आप देखें तो dissatisfaction with opportunities at current job, तो इसको डिस्कस किया गया है, ठीक है। बेटर कंपनसेशन एंड बेनिफिट्स, इसको भी डिस्कस किया गया है और न्यू एक्सपीरियंस वाले पॉइंट को भी डिस्कस किया गया है। ऑप्शन नंबर ए ऐसा है जिसको डिस्कस नहीं किया गया। देन आपका क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर क्या पूछा था कि फील गुड फैक्टर क्या है एम्प्लॉयज के हिसाब से, ठीक है, यानी जो वर्कर्स हैं वो क्या चाहते हैं, उनके लिए बेहतर उनके हिसाब से क्या है। सो देखिए बहुत ही सिंपल सा है, पैसेज के अंदर बोला गया है कि सिर्फ पैसा आजकल सब कुछ नहीं है, यानी अगर आप एक एम्प्लॉयर हैं, एक बिजनेसमैन है, तो आपके एम्प्लॉय को सिर्फ और सिर्फ सैलरी अच्छी नहीं चाहिए, बाकी भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ उसको चाहिए। सिर्फ पैसे पर डिपेंडेंट आज का जो एनवायरनमेंट है, आज का जो यूथ है, वो नहीं है। सो यानी कि एम्प्लॉय के हिसाब से फील गुड फैक्टर क्या है, anything which can help employees happy and satisfied. यानी एम्प्लॉयज़ क्या चाहते हैं कि एक एम्प्लॉयर जो है, एक बिजनेसमैन है, वो कुछ भी करे जिससे एम्प्लॉयज़ खुश रहें और सेटिस्फाइड रहें। Clear? So feel good factor का मतलब क्या हो गया, anything which can keep employees happy and satisfied. आप एक बिजनेसमैन है तो आपको सिर्फ इस बात पर फोकस करना है कि आपके अंडर जो वर्कर्स हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं, वो हमेशा खुश रहें, आपसे सेटिस्फाइड रहें, तभी आपको वो बेस्ट आउटकम दे सकते हैं।
The number five is, यहाँ पर आपसे पूछा था कि रिसेंट सर्वे जो फॉर्चून मैगजीन के द्वारा किया गया उसमें थर्टी परसेंट लोग अपनी जॉब छोड़ रहे हैं, इसका रीज़न क्या है। सो, यहाँ पर आप अगर देखें, सो यहाँ पर लिखा है thirty percent people leave for better compensation and benefits, यानी थर्टी परसेंट लोग क्यों जॉब छोड़ रहे हैं, बेटर कंपनसेशन और बेनिफिट्स के लिए, यानी उन्हें दूसरी जगह कहीं अच्छी बेनिफिट्स मिल रहे होंगे, अच्छी सैलरी मिल रही होगी। सो यहाँ पर हो जाएगा आपका option number C, better compensation and benefits. अब जैसा कि मैंने आपको बताया पैसेज के अंदर क्या-क्या चीज़ें डिस्कस की गई हैं। सो यहाँ पर इसका टाइटल क्या हो जाएगा, challenges to keep employees on board. Option number D आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी कि एक एम्प्लॉय को अपने से कनेक्ट रखना, इसके अंदर क्या-क्या चुनौतियों का सामना एक बिजनेसमैन को, एक एम्प्लॉयर को करना पड़ता है, ये इस पैसेज में डिस्कस किया गया है। क्लियर? सो ये था आपका पैसेज, काफ़ी ज़्यादा लेंथी था, काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी था, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसको एक बार पैसेज ज़रूर पढ़ें और जो आपके पैसेज के क्वेश्चंस हैं इनको कम से कम दो बार रिवाइज करें। आपको यहाँ से आदत पड़ जाएगी कि किस तरीके से आपको पैसेज सोल्व करना है। आगे चलते हैं, डायरेक्शन सेवन टू नाइन है, choose the most appropriate response for each question. Number seven is welter is a synonym of. Welter का सिनोनिम बताना है। सो इसका मतलब है अस्त व्यस्त करना, किसी चीज को उथल पुथल करना, और उथल पुथल को आप इंग्लिश में टर्मोइल भी बोलते हैं, यानी वेल्टर का सिनोनिम हो गया टर्मोइल। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। अदर ऑप्शंस की अगर बात की जाए तो लेकोनिक का मतलब जो कम बोलता है, एक ऐसा पर्सन जो बहुत ही कम बोलता है, शॉर्टकट्स ठीक है यूज करता है, उसको बोलते हैं लेकोनिक। Then difficult का मतलब आप जानते हैं हार्ड, ठीक है, कोई भी चीज़ है डिफिकल्ट यानी कि कठिन है। वाइल का मतलब है दुष्टतापूर्ण या फिर घिनौना। Then number eight is the word hysteria means. Hysteria का मतलब है पागलपन यानी madness. So option number C आपका करेक्ट हो जाएगा, हिस्टीरिया मीन्स मैडनेस। जेनरस का मतलब क्या है, उदार यानी दयालु। कोई भी पर्सन बहुत ही ज़्यादा दयालु है तो उसको बोलेंगे जेनरस। इग्नोरेंस का मतलब किसी को इग्नोर करना, और एक्सपेंसिव का मतलब है कोई भी चीज़ महंगा होना, ठीक है, उसको बोलेंगे expensive. The number nine is the word opposite in meaning to terminate is. Terminate का अपोजिट बताना है। सो सबसे पहले आपको इसका मतलब पता होना चाहिए। टर्मिनेट का मतलब है किसी भी चीज़ को समाप्त करना, खत्म करना। अब इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, उस चीज़ को शुरू करना, स्टार्ट करना। सो शुरू करने को हम बोलेंगे कमेंस, यानी टर्मिनेट का अपोजिट हो जाएगा कमेंस। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। Then direction ten to eleven है one word substitution. Number ten is ceremony of crowning a king. एक राजा को जब उसका ताज पहनाया जाता है तो उस सेरेमनी को, उस फंक्शन को क्या बोलते हैं? सो उसको बोलते हैं कोरोनेशन। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा, राज्य अभिषेक हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश में बोलेंगे coronation.
The number eleven is the murder of one's sister, यानी किसी की बहन को, किसी की सिस्टर को मार देना, मर्डर कर देना उसका, वो क्या कहलाएगा? सोरोरिसाइड। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। The number twelve is choose the correctly spelled word. Spelling test से क्वेश्चन है, लेथर्जी की स्पेलिंग बतानी है। सो ये क्वेश्चन आपके लिए रहता है, आप मुझे इसका आंसर बताने वाले हैं कमेंट बॉक्स में। सेम आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यहाँ पर भी correctly spelled word find out करना है, डिफ्यूजन की स्पेलिंग बतानी है। सो वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व एंड थर्टीन का आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। वीडियो के एंड में मैं आपको इनके आंसर्स बता दूंगा, जहां से आप चेक भी कर सकते हैं। The number fourteen is the indirect speech of. Indirect speech बनानी है। सेंटेंस आपका है my father said to me will you sit and study at least now. So यहाँ पर आपका जो सेंटेंस है ये will say start हुआ है। सो will say start हुआ है, यानी ये क्या होगा, एक आपका एक इंटरोगेटिव सेंटेंस की तरह यहाँ पर यूज हुआ है। तो यहाँ पर जो आपका सेड है इसको आप कन्वर्ट कर देंगे आस्क्ड में, या फिर एनक्वायर्ड भी हो सकता है, ठीक है, दोनों चांसेस हैं। दूसरी चीज आपका जो सेंटेंस है वो स्टार्ट हो रहा है will say, यानी एक हेल्पिंग वर्ब से। तो जब आप इनडायरेक्ट बनाएंगे तो इनडायरेक्ट आपका बनेगा या तो इफ या फिर वेदर से। सो यहाँ पर आपका इफ होगा या फिर वेदर होगा। इसके बाद में जो विल है, जब आप टेंस चेंज करेंगे तो विल का क्या हो जाएगा, वुड। अब अगर आप देखें तो ऑप्शन नंबर ए आपका नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर यूज हुआ है कैन। ऑप्शन नंबर बी हो सकता है, ऑप्शन नंबर सी हो सकता है, डी नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर यूज हुआ है विल. सो या तो बी होगा या फिर सी होगा, दोनों में अंतर क्या है? तो यहाँ पर आया है एटलीस्ट then और यहाँ पर आया एटलीस्ट now. सो एक चीज याद रखिए, अगर डायरेक्ट स्पीच में नाउ है तो जब आप इनडायरेक्ट बनाएंगे तो now convert हो जाएगा then में, यानी यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। My father asked me if I would sit and study at least then. Clear? The number fifteen is what does the phrase let red letter day mean. एक फ्रेज दिया गया है रेड लेटर डे, इसका मतलब बताना है। सो रेड लेटर डे का मतलब है एन इंपॉर्टेंट डे, एक महत्वपूर्ण दिन, जैसे फिफ्टींथ ऑफ अगस्त, पंद्रह अगस्त हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट डे है, सो उसको हम बोल सकते हैं red letter day. Then direction sixteen to seventeen है active passive transformation. Number sixteen is the girl's death has opened a can of worms. So यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट है अ can of worms, इसको सब्जेक्ट बना देंगे। इसके बाद में आप देखेंगे टेंस कौन सी यूज हुई है। सो यहाँ पर आया हैज ओपन्ड, यानी प्रेजेंट परफेक्ट। अब क्योंकि आपका सब्जेक्ट प्लूरल है सो आप यूज करेंगे यहाँ पर सेम आपकी टेंस तो वही रहने वाली है प्रेजेंट परफेक्ट। इसके बाद में आपका जो सब्जेक्ट है वो आपका सिंगुलर है, अ can of worms, ठीक है। तो सब्जेक्ट आपका सिंगुलर है और आपको बनाना है प्रेजेंट परफेक्ट, सो आप यूज करेंगे हैज बीन ओपन्ड। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। A can of worms has been opened by the girl's death. Is being नहीं हो सकता क्योंकि सेंटेंस आपका कंटिन्यूअस का नहीं है, ठीक है, बीइंग नहीं आ सकता। बाकी सभी ऑप्शंस अगर आप देखें सभी में बीइंग का यूज हुआ है और बीइंग का यूज होता है कंटिन्यूअस में, सो बीइंग यहाँ पर नहीं आएगा। यहाँ पर क्या आएगा, has been opened.
Then number 17 is the principal promised the boys a holiday. So यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट है the boys, इसको बना देंगे सब्जेक्ट। इसके बाद आपका जो सेंटेंस है उसमें यूज हुआ है वर्ब की सेकंड फॉर्म, यानी सिंपल पास्ट। सो जब आप पैसिव बनाएंगे वो भी सिंपल पास्ट में बनेगा और the boys आपका प्लूरल है इसलिए आप वर का यूज करेंगे। सो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। ए गलत इसलिए है क्योंकि यहाँ पर आपने सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट का बनाया है, ऑप्शन नंबर बी में आपने पास्ट परफेक्ट का बना दिया इसलिए गलत हो गया, और ऑप्शन नंबर डी में सिंपल प्रेजेंट का बनाया इसलिए गलत हो गया। Then number 18 is form an adjective from the given word. एक वर्ड दिया गया है डर्ट, इससे एडजेक्टिव बनाना है। सो डर्ट का मतलब है गंदगी, ये क्या है, एक चीज़ का नाम है, सो ये हो जाएगा नाउन। नाउन से आपको एडजेक्टिव बनाना है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। डर्टी एक एडजेक्टिव है, क्योंकि अगर मैं किसी चीज़ को डर्टी बोलता हूँ, ठीक है, मैं बोलता हूँ, अ, डर्टी पर्सन, यानी कैसा पर्सन है, कैसा व्यक्ति है, डर्टी है, गंदा है। सो कैसे का जवाब मिला, यानी adjective. So option number B आपका करेक्ट हो जाएगा। डर्टीड क्या है, यानी किसी चीज़ को गंदा करना, ये एक काम है, तो ये हो जाएगी आपकी वर्ब। डर्टीली आपका एक एडवर्ब है क्योंकि एडजेक्टिव के साथ में एल वाई ऐड हुआ है। Then direction 19 to 20 है error spotting. Number 19 is the unemployment problem keep raising its ugly head the world over. So यहाँ पर आपका जो कॉन्सेप्ट है वो यूज हुआ है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से। जो आपका सब्जेक्ट यहाँ पर है वो है the unemployment problem और ये आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है। सो आपकी जो वर्ब है वो यहाँ पर कीप की जगह हो जाएगी कीप्स, क्योंकि सेंटेंस आपका सिंपल प्रेजेंट का है और आप जानते हैं सिंपल प्रेजेंट के अंदर अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या फिर ई एस का यूज करते हैं ताकि आप उसे सिंगुलर बना सकें। सो कीप की जगह यहाँ पर हो जाएगा कीप्स। बी पार्ट में एरर है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। Then number 20 is one of the boys who always give the correct answer is Samuel. So यहाँ पर आपका जो सब्जेक्ट है ये है one of the boys. So यहाँ पर वन का यूज हुआ है जिसकी वजह से आपका सब्जेक्ट बन गया सिंगुलर। अब सब्जेक्ट सिंगुलर बन गया तो सेम वही कॉन्सेप्ट सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस है। सो वर्ब के साथ में एस या फिर ई एस ऐड होगा, यानी गिव की जगह क्या हो जाएगा, गिव्स हो जाएगा। बी पार्ट में एरर है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो गया। सो दोनों ही क्वेश्चंस जो थे ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से थे। ये था आपका आज का प्रैक्टिस सेट। I hope सभी क्वेश्चंस आपको समझ आए होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट बचता है then comment box is yours, आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। इसके बाद अब बात आती है आपके स्पेलिंग टेस्ट के क्वेश्चंस की। सो क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लेथार्जी की स्पेलिंग बतानी थी, एंड 13 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, डिफ्यूजन की सही स्पेलिंग बतानी थी। सो आज के सेट में इतने रखते हैं। Thank you.